मैंने अभी रिसेंट वीडियो काफ़ी सारे रेगुलरली पोस्ट कर रही हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा जो कॉमन प्रश्न आ रहा है ना वो यही आ रहा है कि बाल बड़े ड्राई हो गए हैं, बड़े रफ हो गए हैं, ऐसा लगता है कि गंजे हो जाएंगे हम। तो आज आपके लिए कुछ खास बना रहे हैं हम, लेकिन थोड़ी सी मेहनत ज़रूर करनी पड़ेगी। लेकिन आपको पता है ना, मेहनत का फल मीठा ही होता है दोस्तों।
दोस्तों, लंबे बाल हर किसी की ख्वाहिश होती है। हर किसी को लगता है कि हमारे बाल हेल्दी भी दिखें, अच्छे भी दिखें, सिल्की शाइनी सॉफ्ट दिखें, लेकिन इसके लिए ना थोड़ी मेहनत करनी होती है। मैं आपको अक्सर बताती हूँ कि भाई नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल जब आप करेंगे तो आपके बाल अच्छे होंगे, आपका चेहरा अच्छा होगा। आप बोलते हैं कि तेल तो हमने बड़े लगा लिए और आपने भी बड़े सारे ऑयल बताए, तो कौन सा ऑयल लगाए? देखिए, आपको ऑप्शन दिए जाते हैं, अगर बदल बदल के आप चीज़ें लगाते रहेंगे। देखिए, बहुत सारे लोग आपने ऐसे भी देखे होंगे जो शुरू से एक ही चीज़ लगाते हैं। अब देखिए, हम जिस ज़माने में रह रहे हैं ना, वहाँ बदलाव सबको चाहिए होगा। और आप अगर किसी चीज़ को पूरे नॉलेज के साथ लगाते हैं ना तो वो फ़ायदा देती है। कैसे ही बालों के लिए भी है। अभी मैंने बाल कटवा दिए थे, फिर भी देखो बाल तो काफ़ी लंबे हो ही गए हैं मेरे, और हेल्दी भी हैं, और टचवुड मतलब भगवान की कृपा से मेरे बाल अच्छे ही हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देख लेते हैं आज की आखिर होम रेमेडी क्या है। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका kudrat Care में, और मैं हूं मोनिका। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से कर लीजिए, और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस किया करो ताकि नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको झटाझट मिल जाए दोस्तों। और जब वीडियो पूरा देख लेते हैं तो लाइक का बटन जरूर दबाया करो, क्योंकि आपका लाइक बहुत मोटिवेट करता है नए नए और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। रिजल्ट ये है, कैसे बनाना है वो हम देखते हैं, कैसे लगाना है वो भी हम देखेंगे।
मैं आपको पहले ही बताना चाहती हूँ कि इसको बनाने के लिए थोड़ी मेहनत लगती है। तो हमें चाहिए नारियल। अगर आपके पास कच्चा नारियल नहीं है तो नारियल का जो मिल्क आता है, कोकोनट मिल्क आता है ना मार्केट में, इजीली अवेलेबल है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने इस तरह से छोटे छोटे टुकड़े नारियल के काट लेने हैं। मैंने ये लगभग एक टुकड़ा नारियल का लिया है, मतलब जितना टुकड़ा हम खाते हैं एक बार में, आपको पता है ना, वो बस स्टॉप वगैरह पे, रेलवे स्टेशन पे, रे, रेल के अंदर भी मिलता है, ट्रेन वगैरह में वो एक एक टुकड़ा जो देते हैं बीस रुपये का, पता नहीं चालीस रुपये का, <laughs> उतना एक टुकड़ा मैंने लिया है। तो आपने इसका इस्तेमाल करना है अपने बालों में। नारियल जो होता है ना, आपने अक्सर देखा होगा कि जिस जगह पे नारियल बहुत अच्छे से पाए जाते हैं वहाँ के लोगों के बाल बड़े घने और मुलायम होते हैं और काले भी होते हैं ना। तो मैंने यहाँ इतना एक टुकड़ा लिया है नारियल का, उसको छोटा छोटा काट लिया है। अब मैं इसमें मिलाने लगी हूँ कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी जो होती है वो हमारे बालों में एक्स्ट्रा शाइन ऐड करती है। कॉफ़ी का सीरम बना के मेथी दाने के साथ अपने बालों में रेगुलरली लगाया करो, उससे बालों का रंग भी गहरा होता है। ये है हमारे पास जी एक बड़ा चम्मच पके हुए चावल। अगर आपके पास पके हुए चावल नहीं है तो आप कच्चे चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि एनी how हम इसके बाद इसको पकाने ही वाले हैं।
पकाने के बाद आपने ले, पकाने के लिए आपने ले लेना है एक भगोना। मैं यहाँ मिट्टी का भगोना ले रही हूँ। आजकल मुझे शौक चढ़ा है मिट्टी के बर्तन में खाना बना के खाने का। मुझे ऐसा लगता है मैं पुराने ज़माने में चली गई हूँ। गैस पे चढ़ा दिया है, उसमें एक छोटा गिलास मैंने डाल लिया है दूध। दूध मैंने यहाँ गाय का लिया। अगर आपके पास फुल क्रीम दूध है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब आपने ये जो मिश्रण हमने बनाया है वो आपने इसमें डाल देना है। तो कच्चे चावल जो मैंने आपको बताया है कि जब आपके पास अगर उबले हुए चावल नहीं हैं तो आप इस तरह से कच्चे चावल मिला सकते हैं इसमें, क्योंकि हमने इसको पकाना ही है। अच्छा, बहुत ज़्यादा पक जाने के बाद इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो जाता है और ये मटेरियल जो है ना ये थोड़ा कम रह जाता है, क्योंकि वो पकता है ना, सारी चीज़ें एक दूसरे के अंदर जाएंगी, दूध उबलेगा। जब हम खीर बनाते तभी दूध कम रह जाता है ना। अच्छा, अगर आप इसको दूध में नहीं बनाना चाहते तब आप इसको पानी में भी बना सकते हैं। अगर आप कोकोनट की जो ग्रेवी है वो बनाएंगे, यानी कोकोनट मिल्क का इस्तेमाल करेंगे, तब तो और भी बेहतरीन है, मतलब आपको इजी हो जाएगा लाइफ में। अच्छा, एक चम्मच मैंने यहाँ मिलाया है मेथी दाने का और एक चम्मच मैं यहाँ मिलाऊंगी कलौंजी का। ये दोनों चीज़ें मेरी फेवरेट है, आपके लिए ऑप्शनल है, आप चाहो तो मिलाओ, नहीं चाहो तो मत मिलाओ, आपकी मर्जी है। और कभी-कभी क्या होता है ना, कुछ चीज़ें उपलब्ध भी नहीं होती है, तो देख लीजिए आप ये कॉम्बिनेशन जो हमने बनाया ये सारी चीज़ें बालों के लिए अच्छी हैं। अगर आपके पास एक आध चीज़ नहीं उपलब्ध है तो आपने स्ट्रेस में नहीं आ जाना, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है दोस्तों। टेंशन लेने से ही बाल झड़ते हैं, टेंशन लेने से बाल ज़्यादा झड़ते हैं। एक्चुअली होता है कि बाल झड़ते हैं, एक बाल झड़ेगा आप टेंशन में आ जाएंगे, ओए होए होए होए, अगले दिन दो बाल झड़ेंगे, फिर टेंशन में अगले दिन पांच बाल झड़ेंगे, फिर दस झड़ेंगे, तो दुगने दुगने होते चले जाते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह से हमने बना लिया। अच्छा, अब ना आपने इसको थोड़ी देर ऐसे ढक के रख देना है, थोड़ा ठंडा होने देंगे इसको अच्छे से। और जब आप देंगे देखेंगे ना ठंडा होने के बाद, तब और भी मैजिक हुआ होगा। थोड़ा इंतज़ार कीजिए उस मैजिक का, देखिएगा कि आपको ऐसा लगेगा कि ले मैडम कहीं बनाते बनाते ये मटेरियल खा तो नहीं गई। वैसे खा भी सकते हैं, देखो सारी चीज़ें इसमें खाने वाली ही डाली हैं, ऐसा कुछ भी नहीं डाला है जिसको हम खा नहीं सकते। करेक्ट है कोई चीज़ ऐसी नहीं, सारी चीज़ों का सेवन कर सकते हैं। हाँ वेल इतना रह गया है ये मटेरियल। अब आपने इसको मिक्सी के जार में डाल देना है। ठंडा होने के बाद ये इतना ही बचेगा, देख लो आप जितना मर्जी बना लो। आपने मिक्सी के जार में डाल के और इसको लेना है पीस। और फटाफट से मुझे ना कमेंट करके ये भी बताते जाओ कि आप मुझे कौन सी सिटी से देख रहे हैं, आपको कौन कौन से वीडियो पसंद आ रहे हैं, और मुझे आइडिया भी देते जाओ यार कि किस तरह से वीडियोस को और इम्प्रूव किया जाए। मुझे अच्छा लगता है आपके कमेंट पढ़ के, और आप यकीन नहीं करेंगे सारे कमेंट मैं खुद पढ़ती हूँ। मेरी कोई ऐसी बहुत बड़ी सारी टीम नहीं है, मैं ही रिवर्ट करती हूँ आपके क्वेश्चन का। आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मोनिका अंडरस्कोर कुदरत। वहाँ एक एक मिनट में हम इतनी छोटी छोटी और इतनी धांसू होम रेमेडीज़ देखते हैं कि आप हैरान हो जाएंगे, बट होती नहीं है। ऐसा नहीं कि इसी को उठा के मैं डाल देती हूँ, अलग से बनाती हूँ उसके लिए। तो ये जी मिश्रण हो गया तैयार। अब आपने बालों की जड़ों से लेके अंत तक इसको लगा लेना है। मिनिमम 40 मिनट लगा के रखना है, ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे लगा सकते हैं। उसके बाद नॉर्मल शैम्पू से हेयर वॉश करना है। अब इंस्ट्रक्शन ये है कि आपने इसको साफ सुथरे बालों में लगाना है।
ऐसा नहीं कि बालों में पहले से तेल लगा हुआ है, डस्ट पोल्यूशन चढ़ा हुआ है तो आपने लगाया, नहीं। अच्छा, बाल जब धोने हैं तो आपने जिस भी शैम्पू का इस्तेमाल करते हैं उसी से ही धोने हैं। इसका इस्तेमाल हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ एक ही बार करो। इससे बाल लंबे भी होंगे, मुलायम होंगे, काले होंगे, चमकदार होंगे, लेकिन समय लगता है, हर चीज़ में समय लगता है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि हथेली पे सरसों उग जाए, नहीं, आपको थोड़ा पेशेंस से इंतज़ार करना होता है। थोड़ा देखिए, ये मैंने इस तरह से पूरे बालों में अपने लपेट लिया है ये मास्क, और फिर मैं इसको ड्राई होने दूंगी और फिर हम अपने शैम्पू से हेयर वॉश करेंगे। रिजल्ट आपने देख लिया है।